Hello friends, a very warm welcome to all of you to the Success Educator. आप सभी लोगों का स्वागत है दोस्तों। आज के इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे shimla district के बारे में। ऑलरेडी जो है हमने ग्यारह लेक्चर कंप्लीट कर दिए हैं। पिछले दो लेक्चर्स में मैंने कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट को कंप्लीट करवाया था। ये बुक जो है himachal darpan के थ्रू जो है हम कवर कर रहे हैं और इसमें जो है स्पेशली ये लेक्चर डिज़ाइन किए गए हैं H P triple S B के लिए, राइट। क्योंकि जो आपकी दर्पण बुक है वो इन एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी हेल्पफुल है, क्योंकि वहाँ पे जो है मैक्सिमम uh, आपको फैक्ट्स देखने को मिलते हैं, राइट। अगर आप H P P S C Shimla की तैयारी कर रहे हैं तो आपको कुछ और जो है एक्स्ट्रा यहाँ पे पढ़ना पड़ेगा, लेकिन अगर आप हमीरपुर बोर्ड के एग्जामिनेशन दे रहे हैं तो ये लेक्चर्स आपके लिए इनफ हैं, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले shimla district की फाउंडेशन की बात करें तो सितंबर नाइनटीन सेवेंटी टू में जो है इसकी स्थापना की गई थी, जब आपके हिमाचल प्रदेश बना था उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है। जो स्टेटहुड इसको मिला नाइनटीन सेवेंटी वन में, उसके बाद जो है ये नए डिस्ट्रिक्ट तैयार हुए थे। पहले दस डिस्ट्रिक्ट थे, फिर बाद में कितने बारह हो चुके थे, राइट। तो पहली बात तो ये याद रखना है। Second is your literacy rate. अगर लिटरेसी रेट पूछ लिया जाता है तो आपको तो आपको याद रखना है eighty four point five five percent जो है लिटरेसी रेट आपको देखने को मिलेगा शिमला में। और इसका एक हिस्टोरिकल रेलेवेंस है, क्योंकि देखिए शिमला में जो है अंग्रेज़ काफ़ी समय तक रहे थे और जो शिमला का जो एनवायरनमेंट था वो काफ़ी सिमिलर था आपके लंदन से, तो वो जो है इसको ज़्यादा प्रेफर करते थे यहाँ पे रहना। और इसीलिए जो है आप देखेंगे तो वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी के जो है स्कूल्स जो है आज भी यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, जैसे सेंट बीट्स है, सेंट एडवर्ड्स है जहाँ पे बिपिन रावत पढ़े हैं, और बी सी एस है, ठीक है। तो इन ये सभी स्कूल जो हैं आपको कहाँ पे देखने को मिलेंगे, शिमला में देखने को मिलेंगे। तो शिमला जो है इसलिए जो है यहाँ पे आप देखेंगे तो लिटरेसी रेट जो है काफ़ी अच्छा है। Second thing you have to remember is that इसकी विधानसभा सीट्स कितनी हैं। तो विधानसभा सीट्स सीट्स जो हैं एज़ पर टू थाउजेंड इलेवन जो है, यहाँ पे बात कर रहा हूँ डेटा की लिटरेसी रेट, राइट। तो विधानसभा सीट जो है आठ हैं और एक याद रखना है आपको सेक्स रेशो, तो सेक्स रेशो जो है इसका नौ सौ सोलह है, राइट। ये तीन चार बातें यहाँ पे बेसिक आपको याद रखना है। और ये ध्यान में रखिए कि शिमला जो आपका पड़ता है वो हिमाचल प्रदेश के कहाँ पड़ता है, साउथ ईस्ट में पड़ता है, ठीक है, साउथ ईस्ट में पड़ता है। जैसे कि ये मैप है मान लो, तो ये है आपका साउथ, तो यहाँ पे जैसे ये आपका साउथ ईस्ट में पड़ेगा ये, राइट। अगर और हम बात कर लें ईस्ट में जो है, शिमला के ईस्ट में क्या पड़ता है, शिमला के ईस्ट में आपका सिरमौर, किन्नौर पड़ता है, सॉरी किन्नौर, ठीक है। ईस्ट साइड में पूर्व दिशा में आपका किन्नौर पड़ता है। और अगर हम वेस्ट की बात करें बिल्कुल ऑपोजिट इसके, तो वो पड़ता है सोलन डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। और साउथ ईस्ट में क्या पड़ेगा, साउथ ईस्ट में आपका पड़ेगा यहाँ पे उत्तराखंड, ठीक है, यू के। उत्तराखंड जो है आपका साउथ ईस्ट में पड़ता है। और नॉर्थ में आपका दो डिस्ट्रिक्ट जो है ये टच करता है, वो है आपकी कुल्लू और मंडी, ठीक है, ये दो जो है यहाँ पे ये टच करेगा, राइट। और एक्सट्रीम साउथ में जो है ये करेगा सिरमौर को टच। तो इसको एक बार मैप के थ्रू देख लीजिएगा, लेकिन ये डायरेक्शन जो है थोड़ा बहुत आइडिया आपको होना चाहिए। बात करते हैं इस माउंटेन रेंजेस या फिर माउंटेन पीक्स की, जो एग्जामिनर आपसे पूछता है। तो इंपॉर्टेंट पीक्स जो भी यहाँ की हैं, जैसे मेन हिल मेन हिल हैं, जैसे कि जाखू हिल है, ठीक है, जाखू है, प्रोस्पेक्टस हिल आपको ये यहाँ पे देखने को मिलेगी, ऑब्जर्वेटरी हिल है, राइट। और कौन कौन सी हैं, समर हिल है, ओके, एंड असाइलम, ठीक है। तो ये जो है आपको हिल्स देखने को मिलेंगी। इनमें से सबसे जो है हाईएस्ट पीक पे, जो हाईएस्ट हाइट पे है वो है आपकी झाकू। तो ये आपको याद रखना है, एग्जामिनर पूछता है, हिल की बात की जा रही है यहाँ पे, ये सबसे हाई है इनमें से, राइट। इसके बाद अगर हम बात करें तो ये जो झाकू आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, ये शिमला शहर में ही आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे आपको एक हनुमान मंदिर भी देखने को मिलेगा, राइट। सो ये जो है जाखू का आपको याद रखना है। नेक्स्ट is, अगर हम चैल की बात करें, चैल में आपका पड़ता है सिया हिल, राइट। और चौपाल में अगर हम बात करें, चौपाल में तो चौपाल में चूड़धार जो है पीक आपको देखने को मिलेगी, राइट। रोहड़ू में कौन देखने को मिलेगा, रोहड़ू में आपकी चांसल चोटी जो है, चांसल पीक जो है वो देखने को मिल जाएगी। और सुन्नी में जो है, जो सुन्नी तहसील है वहाँ पे जो है शाली पीक, ठीक है। एंड कुमारसेन में हाटू पीक मिल जाएगी, कुमारसेन में हाटू, राइट। तो ये रही आपकी जो पीक्स वगैरह रहती हैं, कहाँ कहाँ पे हैं ये, कौन कौन से लोकेलिटी में हैं, ये आप देख सकते हैं। इसके बाद जो आता है आपकी रिवर्स कौन कौन सी है मेनली शिमला में। तो रिवर्स याद रखिए तीन मेन रिवर्स हैं, एक है सतलुज, दूसरी है पब्बर और तीसरी है गिरी, ठीक है। तो ये मेन तीन रिवर जो है आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। सबसे पहले बात करते हैं सतलुज की। तो सतलुज के बारे में जो है आपको क्या क्या याद रखना है। सबसे पहले देखिए ये शिमला में कहाँ पे एंटर करती है, ये क्वेश्चन पूछा जाता है। तो एंटर जो ये करती है शिमला में, भादल में, ठीक है, भादल नाम स्थान पे ये शिमला में एंटर करती हैं। दूसरी बात देखिए, सतलुज नदी है, ये नॉर्थ जो आपकी जो आपका कुल्लू और मंडी है उसके साथ जो है सीमा बना के चलती है सतलुज रिवर। किसके साथ साथ? मंडी के साथ और आपका दूसरा कुल्लू के साथ, ठीक है। जो मंडी का करसोग वाला एरिया है वहाँ पे इसके साथ टच होके जाती है, तो ये जो है बाउंड्री इसके साथ बनाती है। सतलुज का अगर पुराना नाम याद रख देखें तो ये शतुद्री है। जब हम जो इसके वैदिक नाम हैं वो जब हम कवर करेंगे तो उसमें हम देखेंगे कि क्या क्या किसके क्या नाम होते हैं रिवर्स के। और ओरिजिन का बात करें, ओरिजिन कहाँ पे होता है इसका? राकसताल लेक है मानसरोवर के पास, तो वहाँ से जो है इसका ओरिजिन है, ठीक। इसके बाद देखिए एक एग्जामिनर पूछता है कि आप बताइए कि इसकी ट्रिब्यूटरी इनमें से कौन है। तो ट्रिब्यूटरीज इन शिमला की यहाँ पे बात करूँ, शिमला में इसकी आ, कौन कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं उनके नाम आपको ज़रूर याद होने चाहिए। नौगली है, मानछद, बेहरा है, ओके, एक खेखर है, इसके अलावा छामदा है और सावेरा। तो मेनली जो है एक दो तीन चार पाँच छः जो है यहाँ पे आपको इसकी ट्रिब्यूटरीज देखने को मिलेंगी सतलुज की शिमला में, राइट। तो इससे रिलेटेड आपको ये बातें याद रखनी है सतलुज रिवर। अगर आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाए गिरी रिवर के बारे में तो ये एग्जामिनर आपसे क्या पूछेगा? सबसे पहले इसका ओरिजिन कि ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है। तो कूपर पीक आपको मिलेगी जुब्बल वाले एरिया में, ठीक है, कूपर पीक, कूपर चोटी जो है वहाँ से जो है ये आपको देखने को मिलेगी, जो कि आपका जुब्बल में पड़ता है, राइट। तो वहाँ से ये गिरी रिवर निकलती है। और इसकी जो है एक ट्रिब्यूटरी है शिमला में, सिर्फ एक, वो आपको नाम याद रखना है, that is Asni, ठीक है, असनी नाम की जो है इसकी एक ट्रिब्यूटरी भी है, right. Next is Pabbar river. तीसरी जो रिवर है इंपॉर्टेंट वो है पब्बर। और पब्बर से रिलेटेड आपको क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा, वही आपको ओरिजिन पूछ लिया जाएगा कि ओरिजिन कहाँ से होता है। तो ये चंद्रनाहन लेक जो है, चंद्रनाहन लेक जो है आपकी वहाँ से जो है इसका ओरिजिन होता है, राइट। दूसरी बात ये याद रखनी है आपको, इसकी इसकी भी ट्रिब्यूटरी जो है एग्जामिनर पूछता है, ट्रिब्यूटरीज जो है आपकी इंपॉर्टेंट आंध्रा है, ठीक है, पेजोर है, हाटकोटी है और शिकारी, ठीक है। तो ये जो है इसकी मेन ट्रिब्यूटरीज हैं, राइट। आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं लेक्स की। तो लेक्स कौन कौन से हैं यहाँ पे? मेनली तीन जो है इंपॉर्टेंट लेक्स हैं, that is Chandranahan, Chandranahan lake जिससे आपकी पब्बर रिवर निकलती है, राइट। दूसरी जो है तानू जुब्बल, and the third one is your Gudkufur. Okay, तो ये तीन जो है मेन लेक्स जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी। और एक पूछता है आपको वाटरफॉल्स। वाटरफॉल्स जो है शिमला में सिर्फ दो ही हैं, कौन कौन से? ज्यूरी एंड चैडविक, ज्यूरी और चैडविक, ठीक है। तो आपने क्या करना है, कमेंट बॉक्स में मुझे बताना है कि हॉट वाटरफॉल कौन है और कोल्ड इनमें से कौन सा वाला है, ठीक है। तो कमेंट सेक्शन में इसका आंसर जरूर लिखिएगा, राइट। अब बात करते हैं हिस्ट्री की। शिमला की हिस्ट्री स्टार्ट हो जाती है, जहाँ से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें पूछते हैं वो मैं इस वीडियो में आपको कवर करवाऊंगा, राइट। सबसे पहले देखिए, याद रखिए एग्जामिनर पूछता है कि स्मॉलेस्ट प्रिंसली स्टेट कौन सा था शिमला में, ठीक है। तो वो कौन सा था? रितेश, ठीक है। रितेश जो था स्मॉलेस्ट प्रिंसली स्टेट था, ये आपको याद रखना है। अगर आपको पूछा जाएगा कि बिगेस्ट प्रिंसली स्टेट कौन सा था शिमला का, तो वो था Bushahr. Okay, Bushahr was the biggest, right. अब हम बात करेंगे वन बाय वन जो आपके प्रिंसली स्टेट थी, जैसे कि सबसे पहले आपकी बलसन, ठीक है। तो बलसन की अगर हम बात करें तो सबसे पहले आपको क्वेश्चन पूछा जाता है इसका फाउंडर, फाउंडर कौन थे? तो याद रखिए Alakh Singh was the founder of Balsan state. Alakh Singh के द्वारा जो है इसकी फाउंडेशन रखी गई थी, राइट। और ये जो है सिरमौर प्रिंसली जो स्टेट थी आपकी, उनके वंशज थे, राठौर वंशज थे ये, ठीक है, राठौर फैमिली से बिलोंग करते थे। और ये बेसिकली कहाँ से ट्रेस होते हैं? ये ट्रेस होते हैं आपके सिरमौर से, राइट। और बलसन की जो है ट्वेल्थ सेंचुरी में जो है इसकी फाउंडेशन रखी थी अलख सिंह ने। ये नाम बिल्कुल याद रखना है, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। अगर हम बात करें अट्ठारह सौ पाँच से पहले, ठीक है, बिफोर की बात करें, अठारह सौ पाँच के पहले की बात करें तो ये सिरमौर की जागीर हुआ करती थी, ठीक है, वाज अंडर सिरमौर, तो सिरमौर के अंडर हुआ करता था। लेकिन अगर हम बात करें on nine eighteen fifteen eighteen fifty zero five eighteen zero five में अगर आप देखेंगे तो जो गोरखा वगैरह थे उन, उनके साथ जो ब्रिटिशर्स का वार हुआ था, तो उस समय जो है ये जो है ये कुमार सेन के अंदर था, ठीक, कुमार सेन जो तहसील है उसके अंदर जो है ये आती थी। और उस समय जो अठारह सौ पाँच में गोरखा वगैरह की लड़ाई हुई थी, तो उस समय जो है यहाँ पे आपके राजा कौन हुआ करते थे, ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो Jograj Singh was the ruler of that time, ठीक है, जोगराज सिंह।
ठीक, अठारह सौ पाँच में गोरखाओं का आक्रमण हो गया था हिमाचल में, ठीक है ना। तो कुछ जगह जो है हिली, खासकर हिली एरियाज जो थे, गोरखाओं ने वहाँ पे अटैक किया था, तो वहाँ पे उन्होंने सारा का सारा कैप्चर कर रखा था। ओके, तो एक्चुअली हुआ क्या, अठारह सौ पंद्रह में जो बैटल ऑफ मलाव थी वो ब्रिटिशर्स के साथ जो है हुई इनकी गोरखाओं की, जिसमें ब्रिटिशर्स ने गोरखाओं को हराया। और गोरखाओं को हराने में जो है काफ़ी जो हमारी प्रिंसली स्टेट्स थी उनके राजाओं का भी जो है कंट्रीब्यूशन रहा है। तो इसलिए जो है बाद में जो है बैटल ऑफ मलाव के बाद जो है ट्रीटी साइन होती है जिसका नाम है ट्रीटी ऑफ संगोली। तो ट्रीटी ऑफ संगोली जो साइन होती है वो ब्रिटिशर्स और गोरखाओं के बीच में होती है, जिसमें कहा गया कि आप जो है ये जो भी हिली एरियाज़ हैं हमारे हिमाचल के वो आप छोड़ के जाएंगे। ओके, तो ये जो है दोनों के बीच में ट्रीटी साइन हुई थी। ठीक है, आगे बात करते हैं। देखिए अठारह सौ पाँच में जब गोरखाओं का आक्रमण होता है बलसन स्टेट पे, तो ये कुमार सेन की जागीर हुआ करती थी और उस समय यहाँ के बलसन के राजा थे जोगराज सिंह। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने ब्रिटिशर्स की हेल्प की थी गोरखा वार के दौरान, ठीक है। और इन्होंने जो नागन दुर्ग था, नागन दुर्ग था बलसन में, वो डेविड ऑक्टरलोनी को दिया था, डेविड ऑक्टरलोनी। तो David Ochterlony British Britisher commander थे। जब गोरखाओं के साथ फाइट हुई ब्रिटिशर्स की तो उनके कमांडर थे डेविड ऑक्टरलोनी, और इन्होंने अपना जो नागन दुर्ग था उनको जो है यूज़ करने के लिए दिया था ब्रिटिशर्स को, राइट। फिर क्या हुआ आप जानते हैं, मैंने आपको बताया अठारह सौ पंद्रह में जो है ट्रीटी ऑफ सगोली साइन होती है गोरखाओं के साथ, है ना। जब गोरखाओं को हरा दिया जाता है ब्रिटिश के द्वारा, कब हराया जाता है, अठारह सौ पंद्रह में। गोरखाओं का अटैक हुआ है अठारह सौ पाँच में और इसको हरा दिया जाता है ब्रिटिशर्स के द्वारा अठारह सौ पंद्रह में, राइट, ट्रीटी ऑफ सगोली के थ्रू, बैटल ऑफ मलाव में, राइट। तो ये आपको चीज़ें यहाँ पे याद रखना है। अठारह सौ पाँच पंद्रह में क्या होता है, अब जो देखिए जो हमारे हिली स्टेट हुआ करती थी उस पर गोरखाओं का कब्जा था काफ़ी ज़्यादा, है ना। तो गोरखाओं को वापस भेज दिया ब्रिटिशरों ने। फिर क्या किया, जो भी गोरखाओं के पास जो ये हिली एरियाज थे वो वापस उन जो है राजाओं को चले गए। लेकिन इसके लिए ब्रिटिशर्स ने क्या बोला, आप हमारे साथ सनद साइन करो, ठीक है। सनद साइन करने का मतलब ये है कि ये जो यहाँ के जो आपकी लेबर होगी, ठीक है, जो आपकी लेबर होगी वो आप हमें यूज़ करने के लिए दोगे, राइट। और हमारे जो ब्रिटिश गुड्स हैं, जो भी हमारे ब्रिटिश गुड्स हैं उनको आप फ्री पैसेज दोगे, ठीक है ना, उस पर कोई टैक्स वगैरह आप नहीं लोगे। तो ये कुछ कंडीशन जो थी, चार पांच कंडीशन जो है इन्होंने रखी राजाओं के सामने कि हम आपके साथ सनद प्रोवाइड जो है आपको स्वतंत्रता सनद प्रोवाइड करवाते हैं, पर उसके लिए आपको हमें लेबर, ब्रिटिश गुड्स वगैरह देने पड़ेंगे, ठीक है। तो जो भी गोरखाओं के पास जो है कैप्चर कर लिया था गोरखाओं ने इनका राजाओं का, तो वो गोरखाओं से वापस लेके इनको जो है राजाओं को ब्रिटिशरों ने वापस दे दिया, लेकिन सनद साइन करके। तो सनद का I hope आपको पता पता चल गया है, ठीक है।
इसके बाद देखिए अठारह सौ जो स्तुंजा की मोटिनी हुई थी उसमें भी बलसन स्टेट ने ब्रिटिशर्स का साथ दिया था, हेल्प ब्रिटिश, राइट। और इसके लिए उस समय भी जो है जोगराज सिंह ही जो है यहाँ के राजा थे। और इसके लिए इनको अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटिशरों ने जो है खिल्लत की उपाधि दी थी और राणा का टाइटल, राणा का टाइटल दिया और खिल्लत की उपाधि दी। देखो एक तो राजा होता है, एक होता है राणा। राणा जो है राजा से नीचे होता है। तो उस समय जो है यहाँ के बलसन स्टेट में क्या हुआ करते थे, राणा हुआ करते थे, उनके आगे टाइटल जो है राजा नहीं था, राणा लगता था, राइट। तो राणा का जो है टाइटल जोगराज सिंह को दिया है। तो मेनली बात ये आती है कि आपको जोगराज सिंह का नाम जो है याद रखना है रिलेटेड टू बलसन स्टेट, ठीक है। तो यहाँ तक आपको I hope समझ आ गया, ठीक है। अब एक और बात आपको याद रखना है, इसका लास्ट रूलर कौन सा था बलसन स्टेट का, अगर पूछ लिया जाए तो Ran Bahadur Singh, Ran Bahadur Singh, he was the last ruler of Balsan. अब रण बहादुर सिंह ने एक किताब भी लिखी है, ठीक है, जिसका जो है एग्जामिनर क्वेश्चन पूछता है। तो जो हिस्ट्री ऑफ बलसन स्टेट है, हिस्ट्री ऑफ बलसन स्टेट, ये जो किताब है ये इन्होंने ही रखी है, रण बहादुर सिंह ने, बलसन स्टेट से जो बिलोंग करते थे, लास्ट रूलर थे ये, लास्ट राणा थे, ओके। लेकिन आज के समय में आप देखेंगे तो बलसन जो है किसका पार्ट है, now it is a part of Theog, Theog तहसील का जो है ये पार्ट है, राइट। तो ये जो है आपने बलसन से रिलेटेड चीज़ें याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं, दूसरी जो है हमारी रियासत वो है भज्जी, ठीक है, भज्जी रियासत। अब भज्जी रियासत के सबसे पहले इसका भी आपको फाउंडर याद रखना है। फाउंडर का नाम है चारू, ठीक है। लेकिन चारू जो थे ये कहाँ से बिलोंग करते थे, ये कुटलेहर जो प्रिंसली रियासत थी, ठीक है ना, उसके वंशज थे। कौन से? कुटलेहर के, कुटलेहर प्रिंसली स्टेट के जो है ये वंशज थे। इन्होंने बाद में क्या किया, चारू से अपना नेम बदल लिया, क्या, उदयपाल, उदयपाल, राइट। एग्जामिनर इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछ सकता है कि बताओ इनकी कैपिटल कहाँ कहाँ थी। सबसे पहले देखिए कैपिटल इसकी भज्जी ही थी, लेकिन इसको जो है बाद में कहाँ पे स्थानांतरित किया गया, सुन्नी में, ठीक है, सुन्नी में जो है इसको बाद में स्थानांतरित किया गया, किसके द्वारा, सोहनपाल, सोहनपाल के द्वारा। जब भी आप नोट्स बनाते हो तो इस तरह से आप जो है डायग्राम एरो वगैरह के थ्रू जो है आप इनको लगाइए ताकि याद रखना आसान हो जाए। अगर आप थ्योरी के तरह अपने नोट्स बनाते हैं तो याद रखना काफ़ी डिफिकल्ट हो जाएगा। तो आ, कोशिश करें कि इस तरह से जो है आप अपने नोट्स बनाइए, जैसे डायग्राम होते हैं माइंड मैपिंग के थ्रू जो है इनको आप कोशिश करिए कि आपके डायग्राम हों, ठीक है। अब बात करते हैं आगे, जब गोरखाओं की हार होती है, राइट, तब जो है भज्जी के रूलर कौन थे, तो राणा रुद्रपाल, राणा रुद्रपाल जो थे, जब ब्रिटिश गोरखाओं की लड़ाई होती है तो ये ब्रिटिशरों का साथ देते हैं राणा रुद्रपाल, और इसको भी जो भज्जी है इसको भी सनद प्रोवाइड करवाते हैं। कब? अठारह सौ पंद्रह में। तो अठारह सौ पंद्रह में गोरखाओं की हार हुई थी, तो ये याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं। अब इसका आपको लास्ट रूलर याद रखना है, लास्ट रूलर याद रखना है, वो है राणा रामचंद्र पाल, राणा रामचंद्र पाल। लेकिन मैं बता दूं जो फाउंडर होते हैं सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इनसे रिलेटेड पूछे जाते हैं H P triple S B examination में। तो कौन सी रियासत के फाउंडर कौन थे ये आपको बिल्कुल याद रखना है, ओके। दूसरी कैपिटल सबसे इंपॉर्टेंट है फाउंडर, दूसरा है इनकी कैपिटल वगैरह जो भी पूछी जाती है, सभी की नहीं पूछी जाती, जो इंपॉर्टेंट रियासतें हैं। और नाइनटीन फोर्टी एट में आपको पता है कि जो भज्जी है, भज्जी जो है तहसील बना दिया गया और इसको जो है फिर महासू में ऐड करके महासू डिस्ट्रिक्ट का एक नया जन्म हुआ, ठीक है ना। इसको महासू डिस्ट्रिक्ट में ऐड कर दिया गया था फाइनली नाइनटीन फोर्टी एट में। जो छब्बीस हिल स्टेट्स थी ना, उनमें से आपकी भज्जी भी थी, ओके। तो अभी अगर हम बात करें अभी के समय में जो है ये भज्जी जो है ये अंडर सुन्नी तहसील है, जो इसकी कैपिटल थी वो एक तहसील बन चुकी है अब सुन्नी तहसील के अंडर, अभी आपको ये देखने को मिलेगा, okay. Next is your Koti, ठीक है ना। कोटी एक है दार कोटी, एक है कोटी, ठीक है। तो हम कोटी की बात करेंगे सबसे पहले। इनके भी फाउंडर का नाम याद रखिए, फाउंडर कौन थे? तो फाउंडर थे चंद्र, चंद्र नाम था इनका, राइट, ओके। तो चंद्र ये कौन थे? ये जो राजा चारू थे जिन्होंने जो है आपकी भज्जी रियासत की स्थापना की थी, भज्जी रियासत की स्थापना की थी, उनके ये भाई थे, ब्रदर ऑफ चारू। तो ये भी कहाँ से बिलोंग करते थे? ये भी कुटलेहर डायनेस्टी से जो है ये बिलोंग करते थे, कुटलेहर डायनेस्टी से ये बिलोंग करते थे, राइट। तो कैपिटल क्या थी? कैपिटल कोटी ही थी, पहले कैपिटल कोटी थी, लेकिन बाद में जो है इसको बदल दिया गया कहाँ पे? क्यार कोटी में। किसने बदला, ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो ताराचंद ठाकुर ने, ताराचंद ठाकुर ने जो है इसको बदल दिया, राइट, कोटी से क्यार कोटी में। इसके बाद देखिए जो कोटी थी, कोटी रियासत जो उन्नीस सौ अठारह सौ नौ में ये अंडर गोरखा जो है, गोरखाओं के कैप्चर इन्होंने कैप्चर कर ली। और अठारह सौ पंद्रह में फिर जो बैटल ऑफ मलाऊ हुई उसमें जो है इनकी हार होती है, तो गोरखा यहाँ से चले जाते हैं। तो फिर ये कहाँ पे आ जाता है? ये क्योंथल प्रिंसली स्टेट के अंदर आ जाता है, क्योंथल प्रिंसली जो स्टेट थी उसके जो है जागीर ये बन जाती है अठारह सौ पंद्रह में कोटी रियासत। ओके, तो इससे रिलेटेड आप ये बातें याद रखिए। इसके अलावा देखिए अठारह सौ सत्तावन की जब ये म्यूटिनी होती है राइट इंडिया में, तो यहाँ के राजाओं ने साथ दिया था हरिचंद। उस समय यहाँ के राजा थे हरिचंद, जिन्होंने ब्रिटिश का साथ दिया, इसलिए जो है इनको भी राणा की उपाधि दी गई थी ब्रिटिशरों के द्वारा। ओके, तो आज के समय में अगर अगर हम नाइनटीन फोर्टी एट के समय की बात करें जब हमारा हिमाचल प्रदेश का गठन हुआ था, तो आपको पता है छब्बीस हिल स्टेट थी जो शिमला की, तो महासू डिस्ट्रिक्ट बनाया गया था। उनमें से जो है ये कोटी भी था। कोटी जो है उस समय पार्ट था कुसुम पट्टी का, कुसुम पट्टी तहसील का जो है ये पार्ट था, और फिर इसको जो है महासू में मिलाया गया था, राइट। आगे चलते हैं, बात करते हैं दारकोटी की। दारकोटी दारकोटी के फाउंडर का नाम याद रखिएगा, फाउंडर थे Durgachand. Durgachand was the founder of Darkoti. अब अगर हम बात करें दुर्गाचंद की, तो ये जो है आपके मारवाड़ से बिलोंग करते थे, मारवाड़ी थे ये। मारवाड़ कहाँ से? जयपुर राजस्थान से। तो वहाँ के ये वंशज थे, यहाँ पे इन्होंने इसकी फाउंडेशन रखी। अगर आप देखेंगे दारकोटी को अभी के समय में, तो ये कोटखाई तहसील में आता है, कोटखाई तहसील में है ना। अभी के समय की बात करें तो ये कहाँ पे आता है? कोटखाई तहसील में, राइट। इसको भी फिर नाइनटीन फोर्टी एट में महासू की डिस्ट्रिक्ट में मिला दिया गया था दारकोटी को भी। लेकिन फाउंडर का नाम आपको यहाँ पे सिर्फ यही याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, बात करेंगे इंपॉर्टेंट रियासत that is Kumar Sen, ठीक है ना। कुमार सेन की जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, सबसे पहले तो फाउंडर, इसका फाउंडर कौन थे? Kirat Chand. Kirat Chand was the founder of Kumar Sen. तो कीरत चंद जो थे ये बेसिकली कहाँ से बिलोंग करते थे? ये आए थे गया से। गया कहाँ पे आपका? बिहार में। तो ये गया बिहार से बिलोंग करते थे और यहाँ पे इन्होंने कुमार सेन की स्थापना की थी, राइट। इसके अलावा देखिए कुमार सेन के एक इंपॉर्टेंट रूरल थे जिनका नाम था अजमेर सिंह। अजमेर सिंह ने किसको हराया था? He defeated मान सिंह। इन्होंने मान सिंह को हराया। मान सिंह कौन थे? कुल्लू का जो है रूलर था, ठीक है, उनको जो है इन्होंने हराया था। और दो फोर्ट जो थे, ठीक है, शांगरी का किला, ठीक है, एक तो आपका शांगरी था, दूसरा सारी का किला। शांगरी और सारी फोर्ट जो है इन्होंने कैप्चर कर लिए थे मान सिंह से। देखिए शांगरी और सारी जो है ये आपके शिमला में ही पड़ते थे, लेकिन मान सिंह ने जो है कुल्लू के राजा ने इनको कैप्चर करके रखा हुआ था, जिसमें जो है अजमेर सिंह ने इनको छुड़वा लिया बाद में। ओके, ठीक है, तो दोनों पे जो है मान सिंह का पहले कब्जा हुआ करता था। अब अगर हम बात करें जब गोरखाओं का अटैक होता है तो कुमार सेन जो है बुशहर स्टेट की जागीर हुआ करती थी ड्यूरिंग गोरखा अटैक। जब गोरखाओं का अटैक होता है यहाँ पे अट्ठारह सौ पाँच में, तो ये जो है बुशहर रियासत के अंडर था, बुशहर स्टेट के, प्रिंसली स्टेट के अंडर हुआ करती थी, उसकी जागीर हुआ करती थी, राइट। अब जब गोरखाओं का यहाँ पे अटैक होता है तो उस समय यहाँ के राजा थे राणा केहर सिंह, राणा केहर सिंह नाम से यहाँ पे राजा थे। अब गोरखाओं का जब अटैक होता है तो ये कहाँ पे भाग जाते हैं, ये शरण लेते हैं कुल्लू में जाके, ठीक है। तो कुल्लू में जाके जो है ये अपनी शरण लेते हैं गोरखाओं से बचते हुए, राइट, जब गोरखाओं का अटैक होता है। फिर इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है, लास्ट रूलर, लास्ट रूलर थे विधाधर सिंह, विधाधर सिंह, ठीक है। तो ये सब लास्ट वगैरह रूलर जो है किसी और एग्जामिनेशन में आपको पूछे जाएंगे, लेकिन normally H P triple S B आपको फाउंडर ही पूछेगा, ओके। और गोरखाओं का जो टाइम था ना, उस समय जो लड़ाई हुई थी उस समय का राजा जो था राणा केहर सिंह था। इस तरह के क्वेश्चन जो है आपको याद रखने हैं, राइट। और फिर इसको भी जो है नाइनटीन फोर्टी एट में क्या किया गया था, महासू डिस्ट्रिक्ट का पार्ट बना दिया गया कुमार सेन को। नेक्स्ट जो आपकी रियासत आती है देलत, ठीक है, देलत रियासत। अब इसके फाउंडर कौन थे? फाउंडर ऑफ देलत रियासत इज पृथ्वी सिंह। इस इसके जो संस्थापक थे वो थे पृथ्वी सिंह। अब ये पृथ्वी सिंह जो थे ये किसके भाई थे? ये जो कीरत सिंह थे, ठीक है, कीरत चंद थे कुमार सेन के फाउंडर, तो इनके भाई पृथ्वी सिंह ने इसकी देलत की स्थापना की, ब्रदर ऑफ कीरत सिंह, ठीक है, तो इन्होंने इसकी स्थापना की थी। अगर हम बात करें जब बैटल ऑफ मलाव हुआ ब्रिटिश और गोरखाओं के बीच में, तो उस समय ये जो है it was under Bushahr रियासत, तो बुशहर प्रिंसली स्टेट के अंडर थी जब अठारह सौ पंद्रह में जो लड़ाई होती है, राइट। और फिर बाद में जो है इसको भी नाइनटीन फोर्टी एट को महासू डिस्ट्रिक्ट में मिलाया जाता है। अगर करंटली की बात करें, now it is a part of Rampur Bushahr. पहले सिर्फ बुशहर बोलते थे, अब रामपुर बुशहर दोनों को कंबाइनली बोला जाता है, ओके। आगे चलते हैं, बात करेंगे धामी रियासत की। इंपॉर्टेंट है धामी रियासत, कुमारसेन इंपॉर्टेंट था, बलसन इंपॉर्टेंट था। धामी की फाउंडेशन की बात करें तो फाउंडर कौन थे इसके? तो फाउंडर थे गोविंद पाल, Govind Pal was the founder of Dhami Riyasat. तो जो गोविंद पाल थे ये बेसिकली पृथ्वीराज चौहान जो थे उनके वंशज माने जाते हैं, ठीक है, उनके ये वंशज थे। और ये जो है बेसिकली आए कहाँ से थे, ये एक बार क्वेश्चन पूछा गया था, तो ये आए थे पटियाला से, पटियाला पंजाब राजपुरा में बेसिकली वहाँ से ये आए थे। ओके, तो यहाँ पे इन्होंने स्थापना की। अब देखिए धामी वाले जो राजा थे वो पाल उपाधि धारण करते थे, राइट। लेकिन एक ऐसे राजा थे जिन्होंने पाल से चेंज कर दी सिंह, अपने सरनेम जो है पाल से सिंह चेंज किया था। वो कौन थे? राज सिंह, राजा राज सिंह, ठीक है। राज सिंह जो है इन्होंने अपना नाम चेंज कर कर दिया पाल से सिंह में। ओके, जब अठारह सौ पाँच में अगर हम बात करें गोरखाओं के पहले की बात करें, गोरखाओं का जब अटैक होता है अठारह सौ पाँच में, उससे पहले जो है ये कहलूर का पार्ट हुआ करता था। धामी रियासत किसका पार्ट था? कहलूर बिलासपुर जिसको आप बोलते हो आज के समय में, उसका जो है ये जागीर हुआ करती थी। Okay, before eighteen zero five Gorkha attack, ठीक है, तो किसका पार्ट था ये? कहलूर बिलासपुर का पार्ट हुआ करता था। फिर अठारह सौ पाँच से पंद्रह तक जो है ये अंडर गोरखा ही रहा, और पंद्रह तो आपको पता ही है कि यहाँ पे म्यूटिनी हो गई, लड़ाई हुई, राइट। उस समय यहाँ के राजा अगर पूछा जाएगा कि कौन थे, राणा गोवर्धन। राणा गोवर्धन जो थे धामी रियासत के राजा थे। जब जो है गोरखाओं और ब्रिटिश का वॉर होता है, कब होता है? अठारह सौ पंद्रह में, बैटल ऑफ मलाओं जिसको आप बोलते हो, ठीक है। तो ये जो है राणा, इन्होंने ब्रिटिशर्स की सहायता की। ब्रिटिशर्स की सहायता इन्होंने अठारह सौ पाँच में भी की और अठारह सौ सत्तावन की म्यूटिनी के दौरान भी यही राजा थे, तो इन्होंने फिर जो है इनकी ब्रिटिशर्स की सहायता की थी, राइट। और इसके लिए जो है इनको जो अठारह सौ पंद्रह का वार हुआ था उसके लिए इनको भी जो है सनद प्रोवाइड करवा दी गई थी धामी रियासत को। ओके, तो कैपिटल पूछी जाती है, कैपिटल नाम याद रख लीजिए, धामी रियासत की कैपिटल पूछी जाती है वो है Halog. Halog was the capital of Dhami princely state. अब बात करते हैं जुब्बल की, ठीक है, जुब्बल की। तो जुब्बल के फाउंडर कौन थे? सबसे पहले ये याद रखो, फाउंडर थे करण चंद। कौन थे? Karan Chand was the founder of Jubbal princely state. जो करण चंद थे ये भाई थे, he was the brother of Subhansh Prakash.
जो आपका सिरमौर के वंशज थे वो प्रकाश नाम की उपाधि धारण करते थे। तो शुभांश प्रकाश हम बोल सकते हैं कहाँ से बिलोंग करते थे, ये सिरमौर के वंशज थे, ठीक है। उनके भाई ने जो है करमचंद ने यहाँ पे इसकी फाउंडेशन रखी जुब्बल रियासत की। ओके, तो ये जो है पहले किसके अंडर था, सिरमौर रियासत के अंडर था जुब्बल। और फिर बाद में जब गोरखा और ब्रिटिश का वार हुआ, फिर बाद में जो है इसको जो स्वतंत्रता सनद जो होती है वो प्रोवाइड करवाई गई। अगर कैपिटल की बात करें, एग्जामिनर कैपिटल पूछता है, तो पहले जो इसकी कैपिटल हुआ करती थी बिफोर, अगर हम बात करें पहले जो कैपिटल थी वो थी सुनपुर, ठीक है, सुनपुर। लेकिन बाद में इसकी कैपिटल क्या हुई, पुराना जुब्बल, पुराना जुब्बल। पहले सोनपुर थी, फिर इसको चेंज किया गया था पुराना जुब्बल। और ये किसने किया था, ये करणचंद ने ही किया था, जो फाउंडर थे इसके, उन्होंने ही जो है यहाँ पे सोनपुर से पुराना जुब्बल से, फिर बाद में पुराना जुब्बल से इसको जो है फिर चेंज किया गया देवरा में, ठीक है। जो आप प्रेजेंट समय का जो आपका जुब्बल है ना, उसका पहला नाम था देवरा, प्रेजेंट जुब्बल, राइट। और ये किसने चेंज किया था, कौन से राजा ने, राणा गौरचंद ने, राणा गौरचंद ने, राइट। तो इतनी सी बात जो है यहाँ पे आपको याद रखना है। जब गोरखाओं का अटैक होता है तो उस समय जुब्बल के राजा कौन थे, ड्यूरिंग गोरखा अटैक, जब गोरखाओं का अटैक होता है अठारह सौ पाँच में, तब जुब्बल के राजा अगर पूछा जाए कि कौन थे, वो थे पूरन चंद, ठीक है। पूरन चंद जो थे यहाँ के राजा थे, और इसके लिए जो है इन्होंने हेल्प की थी ब्रिटिशर्स की उस समय, और इनको दिया गया राणा का टाइटल। ओके, तो राणा का टाइटल दिया करते थे ब्रिटिश लोग। एंड अठारह सौ पंद्रह में फिर जो है इसको स्वतंत्रता सनद भी प्रोवाइड करवाई गई। एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो ये है कि अठारह सौ इकतालीस में देखिए यहाँ पे तीन रियासतों को मर्ज किया गया जुब्बल के अंदर, वो थी थरोच, रावी और तीसरी थी दारी, ठीक है। तीन प्रिंसली स्टेट्स को यहाँ पे मर्ज किया गया था, तो ये इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है, राइट। इसके अलावा एक और राजा का नाम याद रखना है इससे रिलेटेड, भक्त चंद का। भक्त चंद को अठारह सौ उन्नीस सौ अठारह में जो है राजा का टाइटल दिया गया। पहले राणा थे ना, इनको अलग टाइटल दिया गया, राजा का टाइटल दिया गया था। और लास्ट रूलर थे यहाँ के दिग्विजय चंद, राइट। और फिर इसको भी जो है पंद्रह अप्रैल को नाइनटीन फोर्टी एट में महासू का हिस्सा बना दिया गया और डिस्ट्रिक्ट बन गई आपकी एक नई महासू। तो ये जो है आज हमने प्रिंसली स्टेट्स कवर की, टोटल आठ प्रिंसली स्टेट कवर कर ली, बाकी रिमेनिंग जो है नेक्स्ट लेक्चर में कवर कर लेंगे। तो नाम याद रखिएगा, फाउंडर का नाम याद रखना है सबसे पहले, तो इंपॉर्टेंट ये है अगर आप H P triple S B की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप शिमला की तैयारी कर रहे हैं तब आपको डीपली पढ़ना पड़ेगा, उसके लिए मैं अलग लेक्चर्स लेके आऊँगा। फिलहाल हम जो है himachal darpan को कवर कर रहे हैं। वीडियो अच्छा लगे तो Like जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड मेक श्योर कि आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लें, वहाँ पे भी जो है अलग तरीके की जो है आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहती है, तो उसको जरूर ज्वाइन करिएगा। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।